Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? सो गाइज, आज मैं आप सभी के साथ एक कमाल का डीआईवाई फेशियल लेकर आई हूँ जो दही के साथ किया है मैंने। और दही से इस तरीके का फेशियल अगर आप करते हैं तो आपके चेहरे पर एक कमाल की फेयरनेस देखने को मिलेगी और इसके रिजल्ट इतने अमेजिंग मिलेंगे कि आप हैरान होने वाले हो। तो इसके थ्री स्टेप हैं, cleansing, scrub and face pack. तो पहला स्टेप मैं करने वाली हूँ। सो क्लिंजिंग के लिए मैंने लिया है मिल्क। आप दही भी ले सकते हैं, पर पर्सनली मैं बताऊँ तो मुझे मिल्क से क्लिंजिंग करना बहुत ही काफ़ी पसंद है, क्योंकि ये कच्चा दूध जो होता है, जो बिना उबला हुआ होता है, उस दूध से अगर आप अपने चेहरे को इस तरीके से मसाज करते हो तो आपके चेहरे पर जितने डर्ट्स हैं, जितने भी डेड स्किन है, वो बहुत ही अच्छे से खींच कर बाहर निकालता है और आपके चेहरे पर एक स्मूथनेस और फ्रेशनेस आ जाता है। तो इसी तरीके से आपको कच्चा दूध लेना है और दो मिनट तक इस तरीके से मसाज करना है और आप देखोगे कि कितने अच्छे से आपके चेहरे की जो डर्ट्स है, जो धूल मिट्टी ऑयल है आपके चेहरे पर, वो बहुत ही अच्छे से रिमूव होंगे और आपके चेहरे पर एक अलग सी चमक आएगी। तो ये पहला स्टेप है हमारा क्लिंजिंग का। और फेशियल करने में क्लिंजिंग करना बहुत ज़रूरी होता है गाइस। अगर आप क्लिंजिंग अच्छे से नहीं करेंगे तो फेशियल के जो नेक्स्ट स्टेप होते हैं उसके बेनिफिट्स हमें उतने अच्छे से नहीं मिल पाते हैं। तो पहला स्टेप्स हमारा कंप्लीट हो गया है और इसे आप किसी भी कपड़े से, हैंकी से या फिर कॉटन से भी आप इस तरीके से पोंछ सकते हो। तो मैंने एक टिश्यू लिया है और अच्छे से अपने चेहरे को पोंछ लूँगी। सो अब हम चलते हैं अपने सेकंड स्टेप में। तो उसके लिए हमें बनाना है स्क्रब। और स्क्रब के लिए चावल का आटा से अच्छा और क्या ही होगा दोस्तों। तो मैंने लिया है एक चम्मच चावल का आटा और एक चम्मच दही, क्योंकि आज का जो ये डीआईवाई है वो दही पर है। दही से फेशियल किया है मैंने और आप देखोगे लास्ट में इसका रिजल्ट इतने कमाल के मिलने वाले हैं कि आपको यकीन नहीं होगा कि दही से अगर हम इस तरीके से फेशियल करते हैं तो हमारे चेहरे पर इतना ज़्यादा चमक आ सकता है। और स्क्रब में मैंने दही इसलिए मिलाया है क्योंकि दही से हमारे चेहरे को नरिशिंग मिलती है। दही हमारे चेहरे को चमकाता है, बहुत ज़्यादा लाइट एंड ब्राइटन और बहुत ही खूबसूरत से आपको मॉइस्चराइज भी करता है। और चावल का आटा आपके चेहरे के अच्छे से डेड स्किन को रिमूव करेगा और दही आपके चेहरे को नरिश करेगा। इसलिए मैंने दोनों चीज़ों को मिलाया है ताकि हमारे चेहरे को ज़्यादा हार्म ना हो, क्योंकि ज़्यादा रूखे चीज़ों से अगर हम अपने फेस को रब करते हैं तो चेहरा हल्का जलन देने लगता है या फिर चेहरे को हार्म होती है। इसलिए मैंने इसमें दही ऐड किया है। दही आपके चेहरे को इतने अच्छे से नरिश करेगा, इतने अच्छे से आपके मॉइस्चराइज करेगा और चेहरे पर अगर आपके पिंपल्स वगैरह के प्रॉब्लम है तो वो भी दही बहुत ही अच्छे से ठीक करता है दोस्तों। तो इसी तरीके से आपको मात्र दो मिनट ही मसाज करना है और बहुत ज़्यादा अगर आपका स्किन ड्राई है तो आप स्टीम ले सकते हो। उसके लिए आप एक पतीले में गर्म पानी ले लेना और उसकी, उसका जो भाप निकलता है आपको अपने फेस पर लेना है। उसके बाद आपको ये स्क्रबिंग करनी है, जिससे आपके डेड डेड स्किन जो होगी वो तो अच्छे से निकलेंगे ही, साथ में अगर आपके ब्लैक हेड्स हैं वो भी बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाएँगे। अगर ब्लैक हेड्स निकालने वाले पिन है आपके पास तो उससे आप रिमूव कर सकते हो, और नहीं है तो बस आपको इसी तरीके से दो से तीन मिनट तक मसाज करना है और इसे हटा लेना है। गाइस, चावल का आटा अगर आप रेगुलर यूज़ करते हो तो वो भी हमारे चेहरे को लाइट और ब्राइट करने में काफ़ी हेल्प करता है। एंड दही तो हमारे चेहरे के लिए इतना अच्छा होता है, आपका चेहरा अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो भी आप दही लगा सकते हो, अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ऑयली है तो भी आपको दही सूट करेगा, क्योंकि चेहरे पर जो पिंपल्स निकलते हैं उसको बहुत ही अच्छे से ठीक करने में आपको हेल्प करता है दही। तो इसी तरीके से आपको भी मसाज कर लेनी है गाइज। ये सारे स्टेप्स अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका चेहरा जो है वो बहुत ही अच्छे से टाइट रहेगा और चेहरे पर अगर कोई लाइंस बन रहे हैं तो वो भी मिटेंगे। तो इन सारे स्टेप्स को आपको फॉलो करने हैं गाइज। तो अब बारी स्टेप थ्री की, उसके लिए हमें बनाना है फेस पैक। और फेस पैक के लिए मैंने लिया है उपटन, जिसमें हल्दी चंदन दोनों मिक्स है और ये बहुत ही अच्छा उपटन है। आप इसको अगर रेगुलर यूज़ करते हो तो आपके चेहरे को जो है वो ब्राइट और गोरा करने में भी काफ़ी हेल्प करता है। तो उपटन मैंने एक चम्मच लिया है और एक चम्मच दही लिया है एंड आधा चम्मच आपको हनी ले लेना है। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके आपको अप्लाई करना है। हनी हमारे चेहरे को बहुत ही अच्छे से लाइट करता है, ब्राइट करता है और दही भी हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करने में, चमकाने में काफ़ी हेल्प करेगा और उपटन तो गोरा करने में हेल्प करता ही है गाइज। ये तीनों इंग्रेडिएंट्स जो मैंने मिक्स किए हैं वो चेहरे को लाइट और ब्राइट करने में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। तो इस तरीके से आपको पूरे फेस पर लगा लेना है और जो बच जाए उसको फेंकने के बजाय आप इस तरीके से अपने हाथों पे लगा लेना और 15 से 20 मिनट तक आप इसको अपने फेस पर रखने देना और इस तरीके से जब सूख जाएगा तो आप इसे गीले टॉवल से पोंछ लेना या फिर फेस को प्लेन वाटर से वॉश कर लेना है। और आप देख सकते हो कि चेहरा कितना क्लीन और कितना लाइट लग रहा है, बहुत ज़्यादा स्मूथनेस आ जाती है फेस पर। तो चेहरे को अच्छे से साफ़ करने के बाद अब बारी आती है हमारी स्किन केयर की। तो स्किन केयर के लिए जब भी आप फेस वॉश करें तो टोनर, मॉइस्चराइज़र ये सब आप ज़रूर लगाएं। तो टोनर के लिए मैंने लिया है गुलाबी रोज़ टोनर। अच्छे से टोनर लगा लेना है आपको अपने फेस पर। जब ये अच्छे से सूख जाएगा तो आप जो भी मॉइस्चराइज़र लगाते होंगे वो अच्छे से लगा लेना और उसके बाद आप आराम कर सकते हो घर पर ही। अगर आपको घर से बाहर निकलना पड़ रहा है इस इन स्टेप्स को करने के बाद तो आप सनस्क्रीन क्रीम लगाकर ही निकलना गाइस, क्योंकि क्योंकि फेशियल किया है हमने और फेशियल करने के बाद हमारे चेहरे पर धूप नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि जो चेहरे के पोर्स होते हैं ना, वो ओपन हो जाते हैं और धूप पड़ने की वजह से वो हार्म होते हैं। तो आप कोशिश करना कि आप शाम में करें और आप सुबह में भी कर सकते हो नहाने से पहले। उसके बाद आप सन स्क्रीन क्रीम लगा के घर से बाहर जा सकते हो। So thank you.